आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
वो क्वेश्चन में कहा गया a sum of rupees fifty thousand was invested in scheme A at twelve percent per annum simple interest simple interest पर इन्वेस्ट किया गया वो फॉर थ्री ईयर्स और बता रहा है कि a sum of forty thousand was invested in scheme B at ten percent per annum compounded at compound interest पर इन्वेस्ट किया गया था वो और compounded annually for two years. What is the difference between final amount received from scheme A and that received from scheme B? तो दोनों अमाउंट्स के बीच में डिफरेंस कितना है वो हमें फाइंड आउट करना है। तो देखो दो स्कीम्स है हमारे पास, ए स्कीम है और बी स्कीम है। तो हम बात करेंगे प्रिंसिपल, रेट एंड टाइम की। हमें अलग अलग गिवन है, इंडिविजुअल जो है हमारे पास प्रिंसिपल, रेट एंड टाइम है। तो हम बात करेंगे ए का प्रिंसिपल, बी का प्रिंसिपल, बी का रेट, ए का रेट और टाइम की। तो हम कह सकते हैं कि प्रिंसिपल जो ए ए स्कीम के लिए जो है वो कितना है, फिफ्टी थाउजेंड है हमारे पास। बी स्कीम का प्रिंसिपल देखो हमें गिवन है फोर्टी थाउजेंड। अब बात करें हम रेट की, तो rate twelve percent and ten percent given है, तो ये रेट हो गया हमारे पास ट्वेल्व परसेंट और ये रेट हो जाएगा टेन परसेंट। टाइम की बात कर लेते हैं। टाइम के लिए देखो हमें बताया गया ये तीन ईयर्स के लिए इन्वेस्ट किया गया और ये दो साल के लिए, तो यहाँ पर तो थ्री ईयर्स आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा टू ईयर्स। अगर हम बात करें simple interest की, तो simple interest is equal to principal into rate into time divide by hundred होता है, डिवाइड बाय हंड्रेड। तो वैल्यूज पुट कर देंगे, यहाँ से हमारे पास simple interest कितना आ जाएगा, देखो फिफ्टी थाउजेंड प्रिंसिपल हो गया हमारा, रुपीज में ये वैल्यू और ये वैल्यू भी हमारे पास रुपीज में। मल्टीप्लाई बाय रेट की बात करें तो ट्वेल्व हो गया, मल्टीप्लाई बाय टाइम की बात करें तो थ्री ईयर्स और डिवाइड बाय हंड्रेड हो जाएगा। तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट कर देंगे, हमारे पास कितना आएगा, ट्वेल्व इंटू फाइव करेंगे सिक्सटी, सिक्सटी इंटू थ्री करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास वन एट्टी और दो जीरो ऐड कर देंगे तो अठारह हजार आ गया। अब हम बात कर लेते हैं कि अमाउंट किसके बराबर होगा। Amount is equal to principal plus simple interest होता है। तो प्रिंसिपल की बात करें तो फिफ्टी थाउजेंड है, ये वैल्यू भी देखो हमारे पास रुपीज में आई है, ये फिफ्टी थाउजेंड हो गया प्लस ये कितना हो जाएगा एटीन थाउजेंड, दोनों वैल्यू जो है रुपीज में। तो यहाँ से हमारे पास अमाउंट आ गया सिक्सटी एट थाउजेंड रुपीज। अब हम बात कर लेते हैं बी स्कीम से हमें कितना अमाउंट मिलेगा। अब देखो बी के लिए फॉर्मूला होता है अमाउंट का, compound interest का फॉर्मूला होता है amount is equal to principal into one plus rate divide by hundred की पावर टाइम। वैल्यूज पुट कर देंगे, देखो forty thousand rupees, forty thousand rupees multiply by देखो वन प्लस रेट कितना है टेन परसेंट डिवाइड बाय हंड्रेड और टाइम कितना है टू ईयर्स, तो पावर कितनी हो जाएगी टू। यहाँ से हम कह सकते हैं देखो एक जीरो से एक जीरो को कैंसिल आउट कर देंगे, हमारे पास आ गया फोर्टी थाउजेंड।
रुपीज मल्टीप्लाई बाय देखो one, one plus one by ten है तो ten into one, ten plus one eleven by ten हो जाएगा, और उसकी पावर दो है तो eleven by ten two times हो जाएगा। एक जीरो से देखो दो जीरो से दोनों जीरो कैंसिल आउट कर देंगे तो हमारे पास आ गया four hundred into one twenty one, और जो वैल्यू आएगी वो रुपीज में आएगी। तो देखो one twenty one into four करेंगे तो हमारे पास फोर एट फोर आएगा, जीरो जीरो दो जीरो है तो, तो ये अमाउंट आ गया डायरेक्ट हमारे पास compound interest का भी अमाउंट आ गया। देखो तो scheme बी का अमाउंट आ गया, ये हमारे पास scheme ए का अमाउंट है, दोनों के बीच में डिफरेंस पूछा गया तो difference will be equal to sixty eight thousand rupees में से हम forty eight thousand four hundred rupees को माइनस कर देंगे तो हमारे पास कितना बचेगा। देखो हमारे पास उन्नीस हजार छह सौ रुपीज बचेंगे, यही क्या हो जाएगा, डिफरेंस हो जाएगा। तो उन्नीस हजार छह सौ जो है हमें फर्स्ट ऑप्शन में गिवन है, so option one will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।